कि अग्षा प्रेंड्स वेल्कम टू एमकेच कैसे आप सब आज हम करने जा रहे हैं आपका जो मैथेमेटिक्स का चैप्टर नमबर तीन था उसकी एक्सरसाइज हम स्टार्ट करेंगे पिछली वीडियो में हमने आव्यू के परकार वगएरा हमने देख ली थे उसका अब देखें वह आपकी स्क्रीन पर आ रहा है हमें दिया गया है फर्स्ट कोशन अपकी स्क्रीन पर आव्यू ए हमारे पास एक आव्यू है के लिए गयात किजिए सबसे पहला है आव्यू की कोटी उसके बाद है अवेव की संख्या तीसरा है अवेव एव ए-1-3-a2-1-a- फर और टो थरी uh देखिए सबसें लिखते हैं कि हमारे पास जो आवियू हमें दिया गया है वो क्या है solution कि कर वर्जारी कि श्लूूशन वडर है तो सुलुशन वन उसके अंदर हमारे पास जो है आवियू है वह में दिया गया है दो उसके बाद पानच उननीस उसके बाद माइनस साथ माइनस तो पाँच पटा दो बार है अंडरूट तीन एक माइनस पाँच और सत्वा तो ये आपके पास आव यू है उसके अंदर हमेन पहला जो पॉइंच होँए में पूच्या गईया है आव यू की कोटरी हमें बतानी है आव यू की मिज़्धी वीडियो में हमने देखा था कि आयविव की कॉटरी है वह में किस तरह से से निकालते हैं कि आवी कोटी हमारे पास निकलती है पंकितियों की संख्या गुणा स्तंबो की संख्या हमारे पास आवी कोटी हम किस तरह से याद करते हैं पंकितियों की संख्या गुणा स्तंबो की संख्या तो सबसे पहले काउंट करते हैं पंतियां कितनी है तो देखिए एक दो यह इस तरह से पंक्ति होंगी बाइन से दाई हम देखते हैं हमारी पंक्ति उसके बाद तीन यानि आभी कोटी क्या होगी सबसे पहले तीन गुणा देखिए हम किसी कोटी को अभी कोटी का हम एम गुणा एन के रूप में वेखते कर दें यहां पर एम होती है पंक्ति आभ यूखी कोटी होगी, वो क्या होगी, तीन गुणा, चार, दूसरा आमें पूचा गया है, अभेवों की संख्या, आप देखे, देखे, पिछली वीडियो में ने ये भी डिस्कस किया था, ताकि जो आप इतने को होई होती है उसका उसको जब आप गुणा करते हैं या कितनी है। कि दो है और पंक्ति की कितने हैं तो यानि हमकेदे पास नदर कितने तो कांट एक-धी गूल सब्सक् richest लोघ करेंगेस करेंगे लिए अपक दशल्व करेंगे फुर啤 समों few लार चार कोके बारे हैं या लगर ने。 है तो आप अपने satisfaction के लिए आप counting भी कर सकते हैं देखिए एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारत बारे हमारे पास अवेव कितने बारे या फिर आप इसे सब्किंद आपता सब्सक्राइब करने तर्ड पाट्मे दिया गया है कि हमें गहात करना है वेव तो यह कि हमें लेन है उसके बाद है एक उन उसके बाद हमारा व्यव है ए थ्री-थ्री यस ए थ्री-थ्री उसके बाद है हमारा एक व्यव ए टू-फॉर और ए टू-थ्री जilt Sarah fine onyou Of complete यह होते हमारे पास प्दांक जो पहला यानि इस प्दांकों की जो पहली जो सुंख्या हो जानी पहला जोंक कोब वह वह हमें क्या बताएगा पंग्ती उसके बाद दूसरा जोंक होगा वह हमें बताएगा कौंसे स्थम में तो या1-3 क्यात करना है देखिए पीछली वीडियो में हम इसे भी डिसकुस कर चुके हैं तो a1-3 किस तरह से यानि पहले पंक्ति और तीस रस्थम सतना है यान किसे जब यानि जब हमने आव्यू का निरूपन किया था तो उसके अंदर नहीं देख्खा था कि हम किसी भी या किस तरे से निरूपित कर सकते तो पहली पंक्ती होगी और स्थम्भ तो यह क्या बढ़ Dienst उसके बाद एक ट्सके अंदर होगा एक टूवन बढ़ेंगे से देखिए दूसरी पंग्ति और पहला स्थमभ दूसरी पंक्ति चेट दो और पहला स्थम्भ यह नि इसी स्थम्भ का ज़ो विभ होगा यानि 35 हमारे पास अंसर क्या आया 32 ये एक हमारा ये एक अंसर है उसके बाद ये एक अंसर है ये हमने याद किया है और एक ये हमने याद किया है अभी हमने चार अंसर निकाल लिए है ठीक है उसके बाद A33 हमसे पूछा है, यानि पंक्ती की ज़स्वाइब वो 3 है और स्थम की स्थम की है, वो भी 3 है देखें, पंक्ती 1, 2, 3 तिस्टी पंक्ती और तिस्रा ही स्थम 1, 2, 3, यानि अंसर क्या आएगा, माइनस 5 माइनस 5, ठीक है एक सेकिंड माइनस 5, ठीक है उसके बाद A24 यानि दूसरी पंक्ती और चोथा स्थम दूसरी पंक्ती और चोथा स्थम दूसरी पंक्ती और चोथा स्थम गोंचाओ का ये वाला, यानि 12 है, तो यह आ गया 12 है, चिक है हमारा ये भी एक अंसर है उसके बाद A23, यानि एटू-3 या इस तरह से आप ले सकते हैं एक थ्री-3 के उपर वाला या एटू-4 के पहले वाला नहीं तो आप देखिए यहां से कनफर्म कीजिए दो है वो पंक्तियों की संख्या बताएगा और तीन है वो स्थमों की संख्या बताएगा तो देखिए पंक्ती कितनी है यानि सेकिंड कोशन हमें दिया है कि यदि किसी आव्यू में 24 अव्यव हैं तो इसकी संभव कोटियां क्या है यदि इनमें 13 हो तो कोटियां क्या होगी देखिए इस तरह का जो कॉशन हमने पहली वीडियो में भी किया था जब हम मैट्रिक्स का यानि आव्यू का रूप कर रहे हैं उसके अंदर मैंने का था कि यहां पर एक सोटा सो कोशन किस तरह से बने आपको बता ना होगा कितनी संभव कोटियां होगी ठीक है उसकी वर्डिंग आपको यहां पर पता चल गई उप्रिक्त आव्यू या जो हमारे पास प्रशनरों साथ जो में आव्यू दिया गया है तो वर्डिंग देखिए अप इस तरह से लिख सकते हैं आविया प्रशन में डिये गए आव्यू की कि संभव कोटिया ठीक है यह रेस करते हैं तो देखिए मैंने एक ट्रिक के भी बताई थी आपको कि हम इसके जब हम इसके गुणंद खंड करेंगे तो हमें पता चलेगा कि इसके जो संभव कोटिया वो क्या क्या हो सकती है तो देखिए किन किन को गुणा करेंगे हमारे पास 24 अंसर है सबसे पहले तो हम एक से गुणा करते हैं ठीक है जब हम एक का गुणा करेंगे 24 से तो भी हमारे पास सभय होगी संख्याएंगी 24 उसके बाद जब हम 2 को गुणा करते हैं 12 से दो का गुणा कि हमने 12 से तो भी हमारे पास अंसर आएगा 24 जब हमने 3 का गुणा किया 8 ठीक है तब हमारे पास अंसर क्या आया 24 उसके बाद हमने किया 4 शे गुणा चार गुणा 6, तो हमारा अंसर क्या आया, 24, जब हम गुणा करेंगे, जब देखे, इसके आगे 5 से तो हम गुणा करने सकते, जब 6 आएगा, तो ये इंटरचेंज हो जाएंगे, ठीक है, 6 गुणा 4, यानि ये इसका इंटरचेंज हो गया, उसके बाद इनको भी चेंज कर द है, 3-8, 6-4, 4-6, 6-4, 8-3, 12-2, 24-1, ठीक है, ये आपकी संभव कोटियां होगी, इससे ज्यादा आगे कोटियां नहीं बना सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद हमारा जो कोशन का सेकिंड पार्ट था, देखे, यहां तक आपको क्लियर होगा कि कोटियां किस तरह से हम लिख कोशन का, उसके अंदर हमें कहा था कि एक आव्यू है आपके पास, माली जी एक आव्यू है, उसके जो अव्यू है, वो कितने है, 13 है, आपको बताना है कि संभव कोटियां, तो आप लिखेंगे, यही उप्रियुक्त आव्यू कि संभव कोटियां क्या क्या हो सकती है, तो दिखेंगे, 13 के गुणा खंड क्या क्या हो सकते हैं, एक तो एक गुणा 13 हो सकता है, तो यहां तो दो ही जो आपके पास आव्यू है, तो यह हुआ आपको आपका, यह जो सोलूशन नमबर दो है, यानि अब देखिए, यहां पर एक और कोशन हो सकता है कि जो आव्यू क्या जा सकता है कि जो आप आविव आपके पास होंगे उन्हें आप किस तरह से नाम देंगे तो हमने पिछली वीडियो में किस तरह से किया था कि यदि उसके अंदर एक पंक्ती है एक पंक्ती सिरफ एक है तो हम उसे कहेंगे पंक्ति आविव और अगर स्तंब एक है तो हम उ यानि कोशिन नमबर थर्ड आपको दिया है यदि किसी आवियू में अठारा है तो इसकी संभव कोटियां क्या है यदि इसमें पांच हो तो क्या होगा तो देखिए यह कोशन है जो आपके लिए होंवर्ग रहेगा बिल्कुल सिंपल कोशन है देखिए मैं बताइब तो किस सिस्तरे से आपको करना है इसके अंदर अब करना है इसकी अंदर तौब को ठारा आपके लिए उप आज आपको एक लिए उप हो thanks के लिए तो इसका अनसर तुम एह ही कर सकते हैं टुछ है तो यह आपका जो सुलुशन नंबर 3 यह भी हमने कमडीट कर लिया है अब हम देखतें आपका सुलुशन नंबर 4 देखे अच्छा कोशन नंबर 4 अच्छा कोशन है आप इस स्केंट पे है कोशन एक 2 गुणा-2 आवियू ए बराबर ए आईजिय की रचना है देखिए सबसे पहला solution number 4 उसके अंदर हमें सबसे बहले question क्या कह रहा है कि आपको एक आविव बनाना है ए ठीक है आपको एक आविव बनाना है ए और उससे आपको दिया गया है और यहां पर हमें कोटिया भी जैदी यानि दो गुणा दो यानि अविश्के अंदर कितने होंगे यानि दो ही पंक्तियां होगी और दो इस्तम यानि चार अविव ही है एकल टू आई पलस जे की होल स्केल एकल टू ऑपन फो ठीक है इस तरह से हमारा जो पहला आभी होगो परिभाशित है को एक फलन दिया गया है इसके अंदर हमें आई और जे के मार्टने जब आप मान रखते जाएंगे इसके अंदर तुम्हारे पास जो आपका यह आपका आपको मिल जाएगा यानि सबसे पहले देखिए हमें आवियू की रचना करनी है जिसके अंदर बंध होंगे देखिए ए वन वन टू ए टू ए टू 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 यह होगी दो गुणा दो एक कोटी का एक आवियू जिसे हम कहेंगे ए चिक है अब देखिए यहाँ पर हमें आई जे यानि हमें सबसे पहला जो पद है वो ए वन वन है यानि हमारे पास आई का जो मान है वो भी वन है और जे का मान है वो भी वन है तो यहाँ पर हम ए वन वन ग्याद करेंगे तो हमारे पास आएगा आई का मान वन और जे का मान भी वन उसक्या स्केर और पॉन में दू तो यह सबसे बहले हम एड करेंगे इनको क्या होगा एक और एक दो उसकी स्क्यर अपोन में दो थिक है तो यहां से स्क्यर से कट जाएगा आपका जो आणसर आएगा वो आएगा दो ठीक है तो यह हमारे पास जो फनमा है वह में क्या मिला दो ठीकि यह हमारा अंसर होगा उसके बाद हमें ज्याद करना एवन टू एवन टू तो हम एवन टू याद करेंगे तो यह आएगा वन प्लस आई कमान वन है और जे कमान है तू इसकी स्केर अपन में टू इस इक्वल टू वह एक और दो कि दो दो ये बनेगा इंटिया 9 सफन में दो frequencies कि या वैं मैं आइस इन सुनब्गाई चिर और ऑन वैं टू या a21et 21 your 21 जम ग्यात करेंगे देख किस्तर से шaaf ओन के लिया में जो कहान है वह हमें दिया गया है दो और जीका मान है वह मारे पास क्या है एक तो हम इस फ्रॉमलें में महा जोई तो नाइन बैं टू या फॉर पाइट फाइव वह तो लिखे हमने देख लिए कि अगर नाइए फॉर पाइट फाइव रखना चाहे तो फॉर पाइव अधर वाज नाइन वैट भी सही रहेगा ठीक है तो हम यहां पर लखेंगे नाइन बैं टू उसके बाद ए टू-टू हम याद करना है ए टू-टू तो एटू-टू के लिए हम यहां पर लिखेंगे तो प्लस टू फॉल स्केर प्लस प्लस में यह आएगा फॉर की स्केर अपॉन में तो यह बनेगा सिक्स्टीन अपॉन में टू इस इक्वल टू एट चिक है तो यह हमारा अंसर एगा एट हमने जो आव्यू है वह हमने गयात कर लिया है हमारा जो फॉर्स्ट कोशन हमें यह जो फलं दिया गया था उसका हमने यह जो मानेवन निकाल लिया तो यह हमारा क्या होगा अंसर होगा चिक है इसे मैं अलग बोक्स में बंद कर देता हूं थाकि हाई-लाइट हो जाए ठीक है यह आले हैं वह किस तरह से होगे ए वन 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 ये वन टू ए टू वन और एटू ऑके और चो कोटी होगे वह यह ठीक है दो गुना दो कि क्योंकि परशन हमें दिया गया तो ए आईज यानि ए वन वन अगर हम याद करें तो वह क्याएगा बन अपॉन में वन इस इक्वल टू ठीक है उसके बाद ए वन टू अगर हम याद करें तो वन अपॉन में टू क्योंकि आई का मान है वन और जे का मान है टू तो वन अपॉन में टू यह आजएगा जीरो पॉंट फाइव अगर आप यह लिखना चाहे तो यह लिख सकते हैं अदरवाई यह भी लिख सकते हैं उसके बाद ऐसा с örem डू lives Bueno do आई का मान है दो और जिझे का मान एब तो ठीक है यह अंसर आएगा हमारे पास दो चिक है उसके बाद एक टूटू इस इक्वल टूटू क्योंकि एक दूसरे से इंसर आउट हो जाएगे ठीक है तो मारे पास जो आविए बना यानिए हमारे पास आंसर क्या आया है एक जिरो पॉइंट फाइव यह वन वाय टू वन उसके बाद टू वन चीक है यह आपका जांसर यह होगा यानि जो हमारा जो सेकंड पार्ट है वो भी हमने कम्प्लीट कर गया है अब हम देखते हैं हमारा थर्ड पार्ट देखे थर्ड पार्ट उसके अंदर हमें ए आई जे दिया गया है आई पलस टू जे की स्केर अपॉन में दो ठीक है यह एक पार्ट आपका होग रहेगा देखे किस तरह से करना है आपको चार पत निकाल लें यही ए वन वन टू ए टू वन और टू ठीक है यहां पर आई और जाए कि जगह पर मान आठाना है आपका जिस तरह से पिसे सवyesol करें यह यहने सॉल किया तो उस सव colonial करेंगा आपका सब्सक्राम का जा एंसर हो आ जाए गा riz वाप देख लीजिया कि ils तरे से आपको मिलेगा कि फॉर पॉיק फाईब पॉंट की एड़ पौिंट फाइब वो कर लिए है अब हम देखते हैं हमारा इसका next question question number five question number five भी इसी प्रकार करें question है हमें AIJ का मान यानि हमें एक आव्यू बनाना है उसके लिए हमें फलन दिया गया है उसे हम गयात करेंगे तो देए किस तरह जैसे करेंगे सबसे पहला जो पार्ट है question आपकी सेंपे है उसमें पहला पार्ट चलिए मैं करा जेता हूं उसके बाद जो second part है वह आपका homework रहेगा तो first part है आपका solution five इसके अंदर first part है कि आई जे इस इकल टू वन अब बॉन में टू उसके बाद माइनस थ्री आई प्लस ठीक है यहां पर अब सबसे बड़ी बात आएगी कि हमें बनाना यानि जो इसकी कोटी रहेगी वह क्या रहेगी तो कोटी हमारे पास दी गई है यह आपके पास एक आभी होगा उसकी जो यह चार इसके नदर फंकतियां होगी और चार उसके अंदर स्तंव ओं तो किस तरह से करेंगे सबसे पहले हम देखते है कि यह जो आवी बनेगा यह किस तरह से त्पिंप एटूटू जिसने नाम देए को इसके लिए जो शर्त है वहां पहली वीडियो में कि जी आपके अभी होगा वह अमेशा capital letter में ही होगा उसके बाद सब्सक्राइब हम देखते हैं ए वन वन तो ए वन वन हमारे पास आएगा वन अपॉन में टू देखिए यह मॉडल से ना की ब्रैकेट है यह क्या है मॉड किसी भी या पर हमारे जो हमारे पास जो संक्या आएगी उसका मॉड हमारे पास हमारे पास होगा यहां एक प्लस बैस ही है एक इसी सॉल्व करने पर मास तřी tu1-3 प्लस वन एगा यह एगा 1 अपन में टू उ माइनस डू अब देखिए बनेगा 12 इन तू अब देखिए यहाँ पर मोड है तो यह जो माइनस की संख्या यह प्लस की हो जाएगी तो आपके पास जानसर एक हुआएगा ठीक है उसकी बाद कि यह एफन तो के लिए वन अपन में टो आई कमन दो देखिए एक है लेकिन जे का मान है दो तो माइनस 3 into वन प्लस दो ये बनेगा वन उपान वे टू माइनस त्री प्लस टू इस एकल टू यहां पर देखिए माइनस एक आए बाद एब उसके बाद एब नौट कर लेते हैं यहां तो ए जो बनेगा वो किस तरह से बनीगा सबसे पहला जो आपका अब अब आएगा वो आएगा एक उसके बाद 0.5 एक उसके बाद 0.5 है चीक है चलिए उसके बाद है एए बन थरी और एए बन फॉर ए बन थरी और ए बन फॉर तो बन थरी के लिए हम माहन रखेंगे वन बाइट वाइट वाइनस री आई कमान है एक और जे कमान है तीन तो यह आएगा वन अपॉन में टू माइनस री प्लस त्री यह वाज़ा आएगा वन पॉन में टू इंटर 0 is equal to 0 उसके बाद एवन फॉर एवन फॉर वन अपॉन में टू माइनस री इंटू 1 प्लस 4 यह किस तरह से आई कमान जो था वह आपके पास था एक और जे कमान था तो वह था चार आई कमान एक और जे कमान चार यह हमने वैली पूट की है यहां पर एक बटा दो माइनस तीन प्लस चार इस इक्वल टू वन ओगॉन में टू यह आएगा एक प्लस का एक और यह होज़ेगा वन बैटू यह 0.5 तो हमारे पास एवन तरी और एवन फॉर क्य आएगा जाया 0.5 ठीक है उसके बाद हम देखते हैं एक टूवन और एक चलिए एक टूवन और एक टूवन और एक टूवन और एक टूवन में टू माइनस त्री इंटू टू प्लस स्वान एक टू यह बनेगा माईनस सिक्स प्लस एक पलसन फॉन को प्रिए ऌना पाइन स्वाइकंड में टूअ Ц्वीए वन अंच्स्ट के लिए गिए यहां पर हमारे पास प्रस आई का मान भी दो और जे का मान भी दो किस तरह से करेंगे हम वन्सकॉण में टू माइनस ढू टू टू प्लस चाहिए इसे जब हम स्वलम करेंगा थाया हमारे पास प्लिस यह बना वंडा बॉन में टू इंटू यह मोडूलस यह रखते हैंक पर चार पर में टू इंटू फोर इसको सॉल्ब करने इंवारे ने पास चार आए माइनस का चार एक सोरी और वह मोडूलस रड़ना रहने का बाद प्लस का हो जाएगा हमारे पास अंसार आएगा अब निकालते हैं A 23 और A 24 अब निकालते हैं A 23 और A 24 अब निकालते हैं A 23 थे मैंनस तीन दो प्लस जी का मान दो एक ब्स दो यह बना माइनस चैनल रिस्तिन ना पर एक ब्सक्राइब को यह बना माइनस तीन डीन लिख सकते हैं उसके बाद है ए टू फॉर बन अपॉन में टू इंटू माइनस थ्री इंटू देखिए आई का मान है दो और जे का मान है चार बन अपॉन में टू यह बनेगा माइनस सिक्स प्लस फॉर इस इकल टू माइनस टू गोड़ल सिठाने के बाद दो इंटू दो इस इकल टू वन हमारे पास एटू थ्री और टू फॉर का मान क्या है वन पॉंट फाइव और वन चीक है उसके बाद है इस प्लेखे गधन के ओन इस एट्री लोरे वन एट्री तू ए थ्री और और एट्री कमरे पास चार यह हो रहे हैं उसके बाद हमारा जो आविए वो कंप्लीट हो जाएगा तो देखिए A3 1 upon me 2 modulus minus 3 into 3 plus 1 is equal to 1 upon me 2 minus 9 plus 1 1 upon me 2 calculation नहीं देखिए आगे आप कर सकते हैं easily minus 8 1 upon me 2 into 8 is equal to 4 चीक है उसके बाद A3 1 upon me 2 minus 3 into 3 plus 2 is equal to 1 upon me 2 minus 9 plus 2 is equal to 1 upon me 2 minus 7 1 upon me 2 into 7 यह बनेगा 3.5 ठीक है उसके बाद A33 1 upon me 2 3 into minus 3 यह बाद सकते हैं so minus 3 into 3 plus 3 is equal to 2 इवा नहीं गा minus 9 plus 3 is equal to 1 upon me 2 इवा नहीं गाद सक्स्स minus 1 upon me 2 into 6 is equal to 3 चीक है अब आएगा हमारे पास A34 देखे सबसे पहले यह नोट कर लेते हैं 4 3.5 3 उसके बाद अब तो सिर्फ हमें एक ही अब वह चाहिए यानि एक जो हमारे पास पद रहा है हमारे पास 5 अब देखिए A34 हमें चाहिए तो कॉशन कुछ इस तरह से था माइनस 3 इंटू 3 प्लस 4 इस इकल टू 1 अपॉन में 2 माइनस 9 प्लस 4 बन अपॉन में 2 माइनस 5 5 बाइ 2 मोडूलर सटाने के पाद हमारे पास सीधा यह 5 रहेगा हमारी आजेगा 2.5 तो इस तरह से आपका जो आव्यू ए है वह आपको मिल चुका है यह जो आपके अवेव है और हमने तीन गुणा चार को ठीके गाव्यू की रचना करती है ठीक है और उसके बाद जो सेकिंड कोशन है वह आपका होग रहेगा तो अगला कोशन सेक्स्त कोशन आप इस्क्रीन पर है निमा लिकित समय करनों से एक्स वाई तथा जैड के मान गया था हमें गयात करने है तो देखे सिक्स्त कोशन है हमाने पास उसका फॉर्स्ट पार्ट है वह हमें दिया गया है और यू है चार थी थोड़ा सब्सक्राइब लिए चार तीन एक्स पार्ट वाइज एड़ वन वाइफ चिक है चलीए अब यहां पर हम एक रूल अप्लाइगे तो वह नियम क्या है देखे यदी दो आवियू बराबर है यदी दो आवियू बराबर है तो उनके जो संगत अवय होंगे वह भी क्या होंगी बराबर होंगे यदी दो आवियू आपको बराबर दिये गए हैं तो उनके संगत अव कि यदि दो आव्यू समान है तो उनके संगत अव्यभी बराबर होगी इसलिए अब देखेंगे चुन यह बढ़ी बराबर है तो एक्स बराबर क्या होगा एक एकश बराबर एक कहां से आया देखिए तुलना की हैं हमनी दूना आविऊं की तुलना करने पर ठीक है इसे आप पहले भी लिख सकते हैं यहां पर लिखकर उसके बाद X प्राबर 1 कैसे पता चला जब आपने दोने आवे हो कि तुलना की तो पता चला कि X प्राबर 1 अगर हम पता लगए तो य का मान आएगा हमारे पास चार ठीक है एला वह पहला वह उसके बाद जैट की अगर अपने बात करें तो जैट का मान आएगा अपने पास तीन तो यह होगा अपना अंसर एक्स का मान एक वाई का मान चार और जैट का मान तीन ठीक है अब मैं सिर्फ यह लाइन है वो रखोंगा और बाखी सब कुछ ही रेस कर दूँगा नेक्स आपके पास एक्स प्लस वाई इस इकल टू तू तू सुरी एक्स प्लस वाई दो एक्स वाई उसके बाद है फाइब प्लस जेट बरागर इसिक्स टू six टू फाइब टाइब फाइब लेज़ए और रखी जानते हैं कि यदि दो आवीं समान है तो उनके संगत अवे बेलाबर होंगे तो यहां पर देखे जैड का मान अगर अपने सबसे पहले निकाले जेट कम आन अगर अपने सबसे पहरे निकाले तो ओके आएगा सब तो जैड के लिए 5 प्लस जैट इसऑल टूवाइड फ़ाइब फैप लिए जैड इसकुल टू तोफ इस तरह नहीं लिखेंगे तो फांग प्लस जैड आपके पास क्या आएगा तो z is equal to 5 minus 5 5 minus 5 तो z का मान आपके पास क्या है या 0 ठीक है उसके बाद है next तो हैंपर z का मान side में दिखते हैं z का मान क्या है 0 उसके बाद यहां से देखें x y का जो मान होगा वो क्या होगा 8 यहनि x into y x गुणा y वो आपके पास क्या होगा 8 तो अगर हम यहां से y का मान निकाने तो हमारे पास क्या आएगा 8 upon me x इसे हमने माना समीकर्ण 1 ठीक है उसके बाद अगर हम दोबारा तुलना करते हैं तुलना करने पर हमारे पास हमें पता दला कि यह एक्स प्रस वाइज इकल टू क्या होगा 6 तो समीकर्ण एक से हम यहां पर मान रखेंगे समीकर्ण एक से एक्स प्लस वाई कमान हमारे पास यहां पर दिया हुए 8 upon me x is equal to 6 तो यह देखी क्या बनेगा एक स्क्यार प्लस एट इस इकल टू शिक्स एक्स ठीक है इस तरह बना थोड़ा सा यहां पर एक्स होगा नीचे बूदर चला जाएगा प्लस एट इस इकल टू शिक्स एक्स देखिए क्या बनी आपके पास एक द्विगाद समीकर्ण यह क्या बनी आपके पास द्विगाद समीकर्ण द्विगाद समीकर्ण को हम देखे किस तरह से सोल्व करेंगे तो X square X square minus हम इस 6x को दिर ला रहे हैं तो 6x इस पक्षांतरन करने पर जब यह आएगा इस एकल टू एट जीव चिक है उसके बाद जब द्विगाद सर्मीकर्ण को हम सॉल्व करते हैं तो किस तरह से करते हैं इसके जब हम गुद्धन करेंगे तो यह बढ़ेगा X square minus 4x minus 2x plus 8 is equal to 0 ठीक है इस तरह से आप इसके गुद्धन करेंगे उसके बाद एकस स्केर गुद्धन चलिए थोड़ा सा बता जेते हैं कि दिखेंगे इनका जो योग आएगा वो क्या आएगा माइनस 6x और जब हम इसका गुद्धन करेंगे तो मारे पास आंसर रहेगा यहां से हमने लिया दो कॉमल लिया ठीक है दो हम यहां पर कॉमल लेते हैं तो हमारे पास अंसर आएगा एकस माइनस 4 is equal to 0 यहां से पनेगा एकस माइनस 4 और एकस माइनस 2 is equal to 0 एकस एकस की मान हमारे यहां पर पर प्राप्त होंगे 4,2 ठीक है तो एकस की आमारे पास 2 मान आएंगे एक तो एकस मान आएगा 4 और एककस कामान आएगा 2 डोख्त निकालते हैं Y का मान अब देखें हमने यहांपर जो समीकर्ण ली थी समीकर्ण एक वो थी Y is equal to 8 upon me X अब यहांपर X के 2 मान है तो जब हम X पर आपर 4 रखेंगे तो हमारी पास Y का मान आईगा जब X पर आपर 4 तो Y का मान आएगा Y is equal to 8 upon me 4 is equal to 2 और जब हम X का मान रखेंगे 2 जब यहांपर X ही रखते हैं जब X परावबट 2 तो Y का मान आएगा 8 upon me 2 इस इकल दू 4 तो क्या लिखेंगे जब X परावबट 4 होगा तो हमारे पास Y का मान आएगा 2 और जब X परावट 2 होगा तो Y का मान आएगा 4 ठीक है तो इस तरह से हमने Y की value भी find कर ली तो Y के मान आएगे 2,4 ठीक है जब X का मान 4 तो Y का मान दो और जब X का मान दो तो Y का मान 4 उसके बाद है next question 6 question का जो थर्ड पार्ट है जब X प्लस Y प्लस जढ प्लस जढ आएगे नाइन फाइव सेव ठीक है देखिए चुकि हम जानते हैं यदि दो आवियों समान हैं तो उनके संगत अवियों भी बराबर होंगे तो हमारे पास देखिए समीकंड किस तरह से बढ़ेगी तुलना करने पर एक्स प्लस वाइप प्लस जेट इस इक्वल टू नाइं यह वाला हमिया समीकंड एक उसके बाद एक्स प्लस जैट इस इकल टू ऑ फइफ के बाद है एक्स प्लस स्वाइब अगर हम समीकंड एक में से समीकंड दो गटाए यानि समीकंड एक में से सिमिकर्ण दो घटाने पर तो एक्स प्लस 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 जड़ माइनस एक्स प्लस जड़ इस इक्वल टू नाइन माइनस फाइव तो देखे क्या रहेगा से एक्स प्लस प्लस जद्ट माइनस एक माइनस जड़ी सीकल टू फॵ ज इसका बनेगा नहीं Skills । उस तर oil जहिए यह माईनस नहीं कंधा है x plus y plus z minus y plus z is equal to 9 minus 7 तो यह बनेगा x plus plus z minus y minus z y is equal to 2 तो y से y cancel z से z cancel तो यह x is equal to 2 ठीक है x और y के मारे पास मान आगे अब x और y का मान जब हम समीकर्ण एक में रखेंगे देखिए किस तरह से बनेगा x था y के माहन समीकर्ण एक में रखने पर x का मान है देखिए 2 और y का मान है 4 तो 2 प्लस 4 प्लस z is equal to no तो चार और तो 6 प्लस z is equal to no z is equal to 9-6 z is equal to 3 ठीक है तो x का मान है 2 उसके बाद y का मान है 4 और z का मान है 3 चलिए यह question भी आपका complete हो चुका है अब हम देखते हैं आपका question number 7 देखिए question number 7 में आपकी screen पे है उसके अंदर आपको a b c तथा d के मान गयात करने है यह question जो आपका homework रहेगा यह आपको करना है और जो answers है वह देखिए किस तरह से है a b c तथा d के जो मान आएंगे वह देखिए किस तरह से हैंगे solution number 7 आप question कीजिएगा solve उसके बाद जो आपके answer है उन्हें match कर लीजिएगा तो a कमान है आपके पास a b c और d तो a कमान आएगा आपके पास a b कमान दो एक दो c कमान तीन और d कमान आएगा आपके पास चार ठीक है इसे solve कर लीजिए आपके पास 7th question का answer आ जाएगा उसके बाद question number 8 question number 8 था आपकी स्क्रीन पर इसके अंदर कहा गया है कि आपको एक आवियू दिया गया है एस इकल टू ए आई जे m into n एक वरग आवियू है यदी यानि यह हमें एक वरग आवियू बढ़ाना है तो यदी किस तरह से यह वरग आवियू होगा तो देखे जो फर्स्ट वीडियो थी उसके अंदर हमने बात की थी वरग आवियू और आयताकार आवियू जिसके अंदर m और n की संख्या क्या होती है बराबर होती है और आयताकार आवियू उसके अंदर m और n की संख्या बराबर नहीं होती है यहां पर तो यहां पर आपके पास जो ऑप्षिन है डिया हुए एम लेस देन एंड एम भी ऑप्षिन हैं एम ग्रेटर देन एंड और सी है एम इस इकल टू एन और डी है इन मेंसे कोई नहीं तो आपका जो कौशन अंबर सी है वह आपका राइट अंसर होगा उसके बाद सुलूशन नमबर 9 कौशन नमबर 9 भी आपकी स्क्रीन पर है इसक े लएक के अंदर १ाइं के प्रत किस मानों के लिए आव यू कि निमान लिखी त्यूगम समान है तो आपको एकस और वय के मान गयाद करने यदि जो दोनों आविऊ अब दिये गए है वह क्या हो धुम हो ठीक है तो इसके अंदर आपका option दिया गया है A option X परावर माइनस 1 बाई 3 और Y परावर 7 B है ग्यात करना संभब नहीं है C है Y is equal to 7 X is equal to minus 2 by 3 और D है X is equal to minus 1 by 3 Y है minus 2 by 3 तो सबसे पहले देखते हैं आविव solution number 9 आविव आपको दिये गए है 3X plus 7 5 Y plus 1 2 minus 3X यह बरावर है किसके 0 8 4 Y minus 2 ठीक है तो चूंकि हम जानते है यदि जो आविव आपको दिये गए है वो बरावर है तो उनके संगत अवे भी क्या होंगे बरावर होंगे तो यहां से जब हम समीकर निकालेंगे तो Y कमान सबसे पहले Y कमान देखते है है तो Y कमान आएगा आप देखे यहां से य कमान निकाल सकते है और यहां से य कमान निकाल सकते है Y कमान आपके पास आएगा Y plus 1 is equal to 8 तो वाई इकल टू होगा आपके पास सेवन ठीक है अब वाई इकल टू सेवन तो आ गया यानि को अप्शन नम्र सी हो सकता है लेकिन अभी अमें एक्स का मान भी निकालना होगा तो एक्स के लिए देखिए सबसे पहले इस समीकर्ण से अगर देखें क्योंकि अगर हम इस समीकर्ण से जब वाई का मान निकालेंगे तो भी वाई का मान सेवन ही आएगा वाई माईनस टू इस इकल टू फाइव और वाई इकल टू सेवन यहां तक पता चला कि ओप्शन नमर सी हो सकता है ठीक है ए और अभी तो नहीं होगी क्योंकि वापर सोरी ए और सी हो सकते हैं क्योंकि वाई कम डी के अंदर जो वाई का मान है वो अलग दिया हुआ है यहां पर अगर बात करें यह जो समीकर्ण यानि यह बनेगी स्ट्री एक्स प्लस सेवन तो ला करने पर मारे पास आएगा जीरो ठीक ह सेवन एक्स इस एकल टू माइनस सेवन वाई थी एक मान तो यह ठीक है अभी इस समीकर्ण को जब हम सॉल्व करेंगे तो यह मारे पास चांसर है वह ही आना चाहिए यानि जो स्लूशन नंबर देखिए एक्स का मान अभी दो अप्शन में से नहीं आ रहा है ठीक है अगर द 6-86 में एक्सिब्ट सुल टू-ट है ऊंडा轉 के में यहां पर य का मान थो हमारे पास आगे लेकिन एक्स का मान हमारे पास यहां पर नहीं निकल वर्डन उक्शन नंबर टैनपी स्क रिल्टीन मुनाğ थिंग整 टेल्क है ऐसे आगिंगे कुल कितनी तो होगी जिनकी प्रतेक प्रिविष्टी जीरो या एक है तो देगे कोशन क्या कहना चाहता है कोशन में दिया गया है सुलीशन नबर टैन है कि आपके पास एक आव्यू है तीन मुणा तीन की कोटी का जिसके अंदर तीन ही पंक्ति और तीन ही संभ है है वहाँ पर अवेव आपको रखने है जो या तो जीरो हो सकता है या एक हो सकता है तो देखिए इस तरह कोशन को करने के लिए आपने जो क्लास 11 थी उसके अंदर क्रमचे संचे बढ़े होगी तो उसके अंदर जैसे माल लीजे एक एक जो है रख सकते हैं जैसे माल लीजे आपके पास दो है चार है और चैह ठीक है यहां पर आप रिपीडिवी कर सकते हैं जैसे दो दो चार चैह या दो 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 ठीक है इस तरह से तो आप इस स्थान पर 355 रख सकते हैं इस पर वी तीन इस पर फी teenagers ठीक है तो यहां पर देखिए आप किस तरह से इसजर आपर एक सकते हैं यहां पर भी टीन आ सकते हैं यहां पर भी inconvenience सकते हैं यहां पर हीटीन थे यह विदौन 1 ऊब करेंगे tracking जो है हमारे पास टुण WhatsApp themeери क्योंकि तीन अंकों से हम यानि हमें चार स्थान है और तीन अंक दिये गए हैं उनके अम करको ना चाहे तो देखिया उसके अंदर करना चाहे तो ठीक है अधरवाइस नहीं यह तो बाकि रेपिटेशन ता आको करना ना इस प्लेज ची तरह से इस confusion में देखें नो आपके पा गटने का सब्सक्राइब करेंगे आपका जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंदर हम आपकी जो नेक्स प्रषणावली है वो स्टार्ट करेंगे तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए तन्यवाद